नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूं आपके लिए इस वक्त की ताज़ा खबरें। यूपी में एग्जिट पोल एक बार फिर योगीराज की तरफ इशारा कर रहे हैं। करीब 10 एग्जिट पोल योगी सरकार के साथ हैं। वहीं पंजाब में आपके आने की उम्मीद जताई जा रही है। गोवा में पंजे और कमल के बीच कांटे की टक्कर होती नजर आ रही है। उत्तराखंड में आधे भाजपा के तो आधे कांग्रेस की सरकार बना रहे हैं। मणिपुर में भाजपा का परचम फहरता नजर आ रहा है। यूपी चुनाव के 10 से ज्यादा एग्जिट पोल भाजपा को स्पष्ट बहुमत में दिखा रहे हैं। यहां भाजपा को 212 में 212 से 326 सीटें दी गईं। पंजाब में एग्जिट पोल के अनुसार किसी को भी पूर्ण बहुमत नहीं मिल रहा है। इस बार 117 सीटों में से आपको 38 से 44 सीटें मिल सकती हैं। यूक्रेन पर रूस हमले का आज तेरहवां दिन है। इस युद्ध को छिड़े दो सप्ताह हो गए हैं। इस दौरान रूस ने चेरनोबिल समेत यूरोप के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट ज़ैपोरिजिया पर अपना कब्जा कर लिया है। बता दें कि इससे पहले रूस ने इस परमाणु संयंत्र पर हमला भी किया था। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में Centre for Russia and Centre for Asian Studies की प्रोफेसर अनुराधा शेनॉय ने कहा, इस हमले से रूस ने सभी देशों को ये कड़ा संकेत दिया है कि इस लड़ाई में कूदने पर न्यूक्लियर अटैक जैसे घातक एक्शन का सामना करना पड़ सकता है। उनके मुताबिक इसका एक संकेत राष्ट्रपति जेलेंस्की के लिए भी है कि यदि वो रूस की मांगों के आगे नहीं झुके तो अंजाम सही नहीं होगा। ज़ैपोरिजिया न्यूक्लियर पावर प्लांट पर किए गए हमले का असर साफ तौर पर नजर आ रहा है। इस हमले के बाद पश्चिमी देशों और अमेरिका ने बयानबाजी के अलावा कोई भी दूसरा कदम नहीं उठाया है। रूस पर लगाए गए तमाम आर्थिक प्रतिबंधों को पूरी तरह दुनिया पर दूरगामी प्रभाव पड़ सकते हैं। इसकी मुख्य वजह है विमानन, समुद्री और कार उद्योगों में इस्तेमाल किए जाने वाले रूस, रूसी कच्चा माल। इसके अलावा दुनिया भर में गेहूं की आपूर्ति प्रभावित हो सकती है। बैंकिंग प्रणाली में असर दिखने भी लगा है। दुनिया के विभिन्न बैंकों के रूस में 120 अरब डॉलर फंसे हुए हैं। यूक्रेन पर रूसी हमले ने वैश्विक अर्थव्यवस्था में अनिश्चितता को बढ़ा दिया है। आर्थिक प्रतिबंधों से कई अमेरिक, अमेरिकी कंपनियों का आयात, खासकर टाइटेनियम आयात प्रभावित होगा, जो विमान बनाने के लिए महत्वपूर्ण अवयव है। यूक्रेन पर हमला करने के बाद अमेरिका और यूरोप ने रूसी बैंकों, रूसी रईसों और अन्य संस्थाओं पर वित्तीय प्रतिबंध लगा दिए हैं। हालांकि रूसी कमोडिटी निर्यातक V S M P O, A V I S M A पर अभी तक कोई प्रतिबंध नहीं लगा है, जो विमान निर्माता कंपनी बोइंग और एयरबस को टाइटेनियम की आपूर्ति करता है। एयरबस ने कहा है कि वह अपनी आधी टाइटेनियम मांग के लिए रूस पर निर्भर है। कुछ रूसी बैंकों को वैश्विक वित्तीय प्रणाली स्विफ्ट से भी अलग कर दिया गया है। ये कदम टाइटेनियम सहित कई रूसी निर्यातों की आपूर्ति को भी प्रभावित कर सकता है। टाइटेनियम स्पंज कीमती धातु टाइटेनियम खनिज कणों से बनता है और इसका इस्तेमाल कई उद्योगों में किया जाता है।
यूक्रेन रूस के बीच दो हफ्तों से चल रही जंग के बीच युद्ध विराम के सिलसिले में हुई दोनों देशों की तीसरी बैठक पे तीसरी बैठक भी बेनतीजा रही। बता दें कि सोमवार को बेलारूस में हुई बातचीत में युद्ध के बीच लोगों को निकालने के लिए यूक्रेन में ह्यूमन कॉरिडोर बनाने पर सहमति नहीं बन सकी। यूक्रेन ने रूस के मेजर जनरल विटेली गेरासिमोव को मार देने का दावा किया है। कीव इंडिपेंडेंट ने यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री के इंटेलिजेंस चीफ का हवाला देते हुए ये खबर दी है। खबर के मुताबिक खारकीव के पास यूक्रेन और रूस की सेनाओं के बीच जंग में गेरासिमोव मारे गए हैं। इजरायल के प्रधानमंत्री नफ्ताली बेनेट ने रविवार को मॉस्को की अचानक यात्रा कर रूस और यूक्रेन के बीच मध्यस्थ की भूमिका निभाने की कोशिश की। साल भर से भी कम समय से इजरायल की कमान संभाल रहे बेनेट विश्व मंच पर बहुत हद तक परखे नहीं गए हैं। उन्होंने रूस और यूक्रेन के बीच इजरायल को, को एक असहज स्थिति में डाल दिया है और कूटनीतिक कोशिशों की भूमिका निभाने की संभावना बना रहे हैं। सीरिया में सुरक्षा समन्वय के लिए इजरायल क्रेमलिन के साथ संबंधों पर निर्भर है। वहीं ईरान के परमाणु कार्यक्रम को लेकर तेहरान के साथ मॉस्को वार्ता की मेज पर बैठा हुआ है। ऐसे में इजरायल रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को नाराज नहीं करना सक, कर सकता। बेनेट ने कथित तौर पर यूक्रेन के नागरिकों को अपना समर्थन व्यक्त किया है और उन्होंने रूस के आक्रमण की निंदा करना बंद कर दिया है। रूस पर पश्चिमी देशों के प्रतिबंध बढ़ने के बावजूद बेनेट ने पुतिन और यूक्रेन के राष्ट्रपति से संपर्क बनाए रखा है। तेल अवीव विश्वविद्यालय में यूरोपीय मामलों के विशेषज्ञ एस्थर लेपातिन ने कहा, बेनेट ने खुद को नए रूप में ढाला है। इजरायल उन कुछ देशों में शामिल है जिसका रूस और यूक्रेन दोनों देशों के साथ कामकाजी संबंध है। अपनी यात्रा से लौटने के कुछ घंटे बाद बेनेट ने अपने मंत्रिमंडल से कहा कि यह इजरायल का नैतिक कर्तव्य है कि वह कदम उठाए। इसके साथ एक देश जो परंपरागत रूप से फिलिस्तीनियों और अरब देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता का लाभार्थी रहा है, वह मध्यस्थ बनने की ओर बढ़ रहा था। दुनिया के सबसे बड़े coral reef reef Great Barrier Reef की सुरक्षा के लिए ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने एक अरब डॉलर की योजना घोषणा की है। रीफ की सुरक्षा के लिए ये अब तक का सबसे बड़ा निवेश है, जिसका ऐलान प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने हाल में ही क्वींसलैंड केयर केर्न्स में शहर में किया था। इस योजना में ऐसी तकनीक और जल प्रबंधन व्यवस्था के विकास पर ध्यान दिया जाएगा, जो रीफ की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है। नई योजना में ज़्यादातर निवेश जल प्रदूषण को कम करने और जल जल प्रबंधन बेहतर बनाने में किया जाएगा। देश दुनिया की बाकी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।